अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. मैं हूं जहां आरा, उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ Bhuna Gosht की रेसिपी लेकर आई हूं। आज हम बनाने वाले हैं हैदराबादी तला Bhuna Gosht की रेसिपी। इसे बनाना बहुत ही आसान है, बहुत ही चटपटेदार मसालेदार बनकर तैयार होगा। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। मटन भुना तला गोश्त बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ले लिया है एक कुकर, जिस पर हमें डाल देना है 500 ग्राम Boneless Mutton. इसे मैंने पानी से अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर और साथ ही एक आधी छोटी चम्मच हमें लेना है नमक। नमक आप अपने टेस्ट के मुताबिक डालिएगा। एक गिलास पानी डाल दूँगी। अब हमें स्टोव को ऑन कर लेना है, कुकर का लीड लगा लेना है। चार से पाँच व्हीसिल हमें हाई मीडियम फ्लेम पर इसे लगा लेना है। अब यहाँ पर देखिए चार से पाँच व्हीसिल देने के बाद मैंने स्टोव को ऑफ कर लिया था। अब जो है प्रेशर खुद ब खुद रिलीज़ हो चुका है। गोश्त अच्छी तरह से गल गया है, लेकिन पानी है अभी। अब हमें क्या करना है, इस पानी को सुखाना है। पैन पर मैंने हाफ कप Refined oil को अच्छी तरह से गर्म कर लिया है। आप चाहें तो सरसों के तेल से भी इसे बना सकते हैं। जब तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा, हमें यहाँ पर कुकर का जितना गोश्त है हम उसे डाल देंगे और हाई फ्लेम पर हम पानी को अच्छी तरह से सुखा लेंगे। जब पानी अच्छी तरह से सूख जाएगा, हमें यहाँ पर डाल देना है कुछ करी पत्ता। इसी के साथ हमें तीन से चार हरी मिर्च डाल देना है, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इसी के साथ आधी चम्मच जीरा पाउडर, आधी चम्मच हमें Chaat masala powder डालना है और साथ ही आधी चम्मच कुटी हुई काली मिर्च पाउडर। सबसे आखिर में एक छोटी चम्मच हमें Garam masala powder डाल देना है। तो इन सभी पाउडर मसालों को हम अच्छी तरह से गोश्त में भुनेंगे। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालने से क्या ना इसका कलर बहुत ही अच्छा आता है। तीन से चार मिनट के लिए हाई फ्लेम पर हमें इसे पका लेना है। तो यहाँ पर देखिए अब जो है हमारा अच्छी तरह से गोश्त जो है मसाले के साथ भुन चुका है। सबसे आखिर में हमें यहाँ पर एक चम्मच नींबू का रस डाल देना है। अब हम स्टोव को ऑफ कर लेंगे। तो लीजिए फ्रेंड्स, माशाल्लाह से हमारा Hyderabadi Tala Bhuna Gosht बिल्कुल बनकर तैयार है। बहुत ही चटपटा बनकर तैयार होता है। अब मैंने यहाँ पर हरा धनिया बारीक काट कर डाल दिया है। इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आएगा। आप इसे चाहें तो रोटी पराठे के साथ भी खा सकते हैं या फिर खुद का पुलाव दाल के साथ भी इसे सर्व कर सकते हैं। बहुत ही लाजवाब लगता है खाने में। इसे बनाने के लिए आपको ना तो प्याज का इस्तेमाल करना है और ना ही टमाटर का, ना ही दही का। बहुत ही सिंपल तरीके से बहुत ही मज़ेदार का तला गोश्त बनकर तैयार होता है। ज़रूर ट्राई कीजिए, आप लोगों को बहुत ही पसंद आने वाला है। तो फ्रेंड्स, अगर आज की चटपटेदार मज़ेदार तला गोश्त की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइए। साथ में बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिएगा, उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर सबसे पहले पहुँचेगी, आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।